नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर। और आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास है उन लोगों के लिए जो बाहर ट्रैवल करते हैं, साथ साथ जगह जगह पर मॉल्स पे जाते हैं और उनको बार बार अपना एक सर्टिफिकेट दिखाना पड़ता है कि उन्होंने वैक्सीनेशन कराया है या नहीं कराया है। तो आज आपको एक ऐसी वीडियो दे रहा हूं जिसमें आपका फ़ोटो वाला vaccination certificate बन के आएगा। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और ये सारा काम आपको मोबाइल पर ही करना है, इसलिए मैं मोबाइल से ही वीडियो को आज यहाँ पर शूट कर रहा हूँ। तो मैं हूँ अभिषेक, आप मुझे सुन रहे हैं money matters पर। वीडियो को फटाफट से लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। देखिए यहाँ पर आपको एप्लीकेशन की ज़रूरत होगी DigiLocker. I think DigiLocker आपने इंस्टॉल करी हुई होगी। तो यहाँ पर डिजी लॉकर को आपने ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन कर लेंगे, ध्यान रखिएगा कि आपका मोबाइल नंबर यहाँ पर वेरीफाइड होना चाहिए डिजी लॉकर में, तभी आप इस एप्लीकेशन का फ़ायदा सही से उठा पाएंगे। यहाँ पर आप देखें तो मैंने अपना एक बनवा रखा है। ये इस तरह से मैं अभी आपको बना के दिखाऊंगा कि किस तरह से ये सारा जो एक फ़ोटो वाला वैक्सीनेशन है, क्योंकि मेरे अभी फर्स्ट डोज ही लगी है, तो आपका किस तरह से बनकर तैयार होगा। तो यहाँ पर आपने होम पर आना है। होम पर आने के बाद ब्राउज़ में जाना है। ब्राउज़ में जाने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको लिखना है covid-19 vaccination certificate. आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आपके पास ऑप्शन आएगा मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का। जैसे ही आप मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ पर क्लिक करेंगे तब आपको एक बेनिफिशरी आईडी यहाँ पर देनी पड़ेगी। अब ये कहाँ से मिलेगी, आइए वो जान लेते हैं। इसके लिए आपको बाहर आना होगा और अपने क्रोम ब्राउज़र में आपको गूगल पर कोविन एप्लीकेशन को खोलना होगा। यहाँ पर आप जैसे ही कोविन की वेबसाइट को खोलेंगे, अगर आप कोविन गूगल पर लिख देते हैं तो भी यही वेबसाइट खुल कर आएगी। यहाँ पर आपको वो मोबाइल नंबर डालना होगा जिस मोबाइल से आपने रजिस्ट्रेशन किया था अपनी वैक्सीनेशन का। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से डायरेक्टली आप Download कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना मोबाइल नंबर दे देता हूँ जिससे भी मैंने अपना वैक्सीनेशन यहाँ पर करवाया था, और गेट ओटीपी पे मैं क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही मैं गेट ओटीपी पे क्लिक करता हूँ, मेरा ओटीपी जैसे कि आप देख पा रहे हो कि आ गया है। तो ओटीपी डाल देते हैं चार सौ आठ फोर सेवन नाइन। तो यहाँ हम डाल देते हैं और वेरीफाई एंड प्रोसीड पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही हम वेरीफाइड प्रोसीड पे क्लिक करते हैं तो अभी मेरे आईडी पे इस नंबर से दो जनों का वैक्सीनेशन हुआ, मेरा और मेरी धर्मपत्नी का। तो यहाँ पर पूरा का पूरा डिटेल आ रहा है। यहाँ से आपको Download पर क्लिक करना है। जैसे ही आप Download पर क्लिक करेंगे तो आपका जो सर्टिफिकेट है वो आपका Download हो जाएगा और आपको उसको खोल लेना है। उसको खोलने के बाद आपको यहाँ पर एक रेफरेंस आईडी दिखेगी, ये वाली जो टू नाइन थ्री ज़ीरो एट से स्टार्ट होती है। ये रेफरेंस आईडी आपने यहाँ से नोट कर लेनी है, क्योंकि ये रेफरेंस आईडी काफ़ी बड़ी है, इसलिए मैं कह रहा हूँ या तो फ़ोटो खींच लीजिएगा या किसी रजिस्टर पे आप कॉपी कर लीजिएगा। इसी से आपका जो फोटो वाला वैक्सीनेशन कार्ड है वो आपका निकलेगा। अब यहाँ पर हम इसको बंद करते हैं और डिजी लॉकर पे जाते हैं और
रेफरेंस आईडी जो आपने वहाँ से नोट की थी उस रेफरेंस आईडी को यहाँ पर आपने डाल देना है। अगेन कह रहा हूँ कि रेफरेंस आईडी थोड़ी सी बड़ी है तो थोड़ा सा यहाँ पर समय लगता है। और एक बात और कह देता हूँ कि कई बार ऐसा होता है कि आपका जो रिकॉर्ड होता है वो फाउंड नहीं होता है, तो आप बिल्कुल भी हताश ना हो, क्योंकि वेबसाइट बहुत बड़ी है और बहुत बिजी चलती है। इस बार इस वजह से कई बार आपका जो डेटा होता है वो फैच नहीं होता। ये भरने के बाद आपने गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है और जैसे ही आप गेट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए डॉक्यूमेंट एडिट सक्सेसफुली आपकी आ चुकी है और यहाँ पर लिख के आ गया है vaccination certificate for dose one. तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये जो मेरी वाइफ का आ रहा है और ये देखिए ये मेरा आ रहा है। किसी किसी पे फ़ोटो लग के आ रही है, किसी पे नहीं आ रही है। तो इस बारे में तो खैर मैं कुछ नहीं कह सकता क्योंकि मेरे पे फ़ोटो लग के आई, मेरी वाइफ वाले cowin pass पर फ़ोटो लग के नहीं आई। जैसे ही इसका सोल्यूशन मिलता है मैं आपको ज़रूर बताता हूँ। वीडियो आपको कैसी लगी आगे ज़रूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये पास आपके पास होना ज़रूरी है। इसको आप दिखाकर कहीं पर भी जा सकते हैं, किसी भी प्रदेश की सीमा में अगर ऐसा कुछ है कि आपको ये पास दिखाना है तो आप ये दिखाकर आगे जा सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। आगे वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा।